हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये फिजिक्स का डिस्कशन है और आज का टॉपिक है ELECTRONICS, विद्युतिकी। यह अध्याय बारह है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और देखिए, विद्युतिकी के अंतर्गत भौतिकी, अभियांत्रिकी, प्रौद्योगिकी तथा उन अनुप्रयोगों को सम्मिलित किया जाता है जो किसी पदार्थ अथवा निर्वात में इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन, प्रवाह तथा नियंत्रण से संबंधित है। भौतिक विज्ञान की यह शाखा सामान्यतः विभिन्न इलेक्ट्रॉन युक्तियों यानी डायोड, ट्रांजिस्टर, एकीकृत परिपथ आदि का प्रयोग करके विद्युत परिपथ निर्माण करने एवं उनके द्वारा विद्युत संकेतों को वांछित रूप में परिवर्तित करने से संबंधित है। इसके बाद है अर्धचालक सेमीकंडक्टर्स, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ऐसी इलेक्ट्रॉनिक संरचना वाले पदार्थ जिनके इलेक्ट्रॉन मुक्त अवस्था में विद्यमान होते हैं तथा सामान्य ताप पर जिनकी विद्युत चालकता चालकों एवं अचालकों के मध्य होती है, अर्धचालक कहलाते हैं। सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन तथा आर्सेनिक आदि अर्धचालक पदार्थ हैं। अर्धचालकों के प्रकार, टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर्स, इनके दो प्रकार हैं, आंतरिक अथवा नैज अर्धचालक, दूसरा है बाह्य अर्धचालक। बाह्य अर्धचालक भी दो प्रकार का होता है, एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालक। तो इन सभी को बारी बारी से डिस्कस करेंगे। पहला है आंतरिक अथवा नैज अर्धचालक। ऐसे अर्धचालक जिनमें किसी प्रकार की अशुद्धियां या अपद्रव्य न मिश्रित हो, आंतरिक अथवा नैज अर्धचालक कहलाते हैं। शुद्ध जर्मेनियम एवं सिलिकॉन प्राकृतिक अवस्था में पाए जाने वाले प्रमुख अर्धचालक हैं। बाह्य अथवा अपद्रव्यी अर्धचालक। नैज अर्धचालकों की वैद्युत चालकता बहुत कम होती है। नैज अर्धचालकों की वैद्युत चालकता क्या होती है? बहुत कम होती है। इन्हें अधिक उपयोगी बनाने के लिए इनमें कुछ अशुद्धियों को मिलाया जाता है। ये अशुद्धियां सामान्यतः पांच अथवा तीन संयोजकता वाले तत्व होते हैं। इन अशुद्धियों में मुख्य रूप से आर्सेनिक एवं सिलिकॉन का जो है प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। और ऐसे अशुद्ध अर्धचालक को अपद्रव्यी अर्धचालक कहते हैं। निज अर्धचालकों में अशुद्धियों को मिश्रित करने की प्रक्रिया डोपिंग कहलाती है। अपद्रव्यी या बाह्य अर्धचालकों के प्रकार, पहला है एन प्रकार के अर्धचालक। तो देखिए, एक शुद्ध अर्धचालक के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। जब इनमें ऐसे परमाणु मिलाए जाते हैं जिनके बाह्य कोश में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो नैज अर्धचालक के चारों इलेक्ट्रॉन मिलाए गए परमाणु के चार इलेक्ट्रॉनों से जो है संबंध का निर्माण करते हैं एवं शेष इलेक्ट्रॉन से क्या करते हैं, बंध बनाने के लिए एक अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति उत्पन्न हो जाती है, जिससे इस प्रकार ऋणावेश उत्पन्न हो जाता है। इसे निगेटिव, याद रखिएगा, इसे निगेटिव के एन अक्षर से प्रदर्शित करने के कारण एन प्रकार के अर्धचालक कहते हैं।
एन प्रकार के अर्धचालक की संवहन पट्टी में इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक होती है, जबकि संयोजी पट्टी में छिद्रों की संख्या कम होती है। शुद्ध जर्मेनियम में अपद्रव्य मिलाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या अथवा क्रिस्टल की चालकता बढ़ जाती है। पी प्रकार के अर्धचालक, फिगर को आप देख सकते हैं। पी प्रकार के अर्धचालक जो है, जब शुद्ध अर्धचालक, जब शुद्ध अर्धचालक जर्मेनियम अथवा सिलिकॉन में तीन संयोजकता, तीन संयोजकता वाले, ठीक है, तो तीन संयोजकता वाले अपद्रव्य एल्यूमिनियम, बेरियम आदि मिश्रित किए जाते हैं तो नैज अर्धचालकों के चारों इलेक्ट्रॉन मिलाए गए पदार्थ के परमाणुओं के तीन इलेक्ट्रॉनों से जो है बंध बना लेता है। नैज अर्धचालक के नैज अर्धचालक के पास शेष इलेक्ट्रॉन बंध बनाने के लिए त्यागने की प्रवृत्ति उत्पन्न होने के कारण धन आवेश उत्पन्न हो जाता है, पॉजिटिव उत्पन्न हो जाता है, जिसे पी प्रकार का अर्धचालक कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पीएन संधि डायोड, देखिए पीएन जंक्शन जो डायोड है, पीएन जंक्शन डायोड एक मूल अर्धचालक क्रिस्टलीय युक्ति है जिसमें पी प्रकार और एन प्रकार के अर्धचालकों का संयोजन होता है। इस संयोजन में जिस स्थान पर क्रिस्टल जुड़ते हैं उसे पीएन संधि डायोड कहते हैं। पी प्रकार के अर्धचालकों में ग्राही अपद्रव्य की और एन प्रकार के अर्धचालकों में दाता अपद्रव्य की, ग्राही मानी ग्रहण और दाता मानी दान करने वाले, तो याद रखिएगा। तो दाता अपद्रव्य अपद्रव्य की अधिकता होती है और इस प्रकार उत्पन्न दोनों क्षेत्र विद्युत उदासीन होते हैं। पीएन संधि से संबंधित पद देखिए, अवक्षय परत, इसके बारे में देख लेते हैं। तो अवक्षय परत जो है संधि के दोनों किनारों का वह क्षेत्र जिसमें गतिमान आवेश वाहक कार्य नहीं करते हैं, गतिमान आवेश वाहक कार्य नहीं करते हैं, अवक्षय परत कहलाता है। इसकी मोटाई 10 के पावर माइनस सात मीटर होती है। अवक्षय क्षेत्र जो है आप देख सकते हैं, प्रवेश वाहक छिद्र पी टाइप एन टाइप, यह है मुक्त इलेक्ट्रॉन। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक, जो ब्लैक ब्लैक है ये मुक्त इलेक्ट्रॉन है, जो ब्लू ब्लू है वो आवेश वाहक छिद्र है। ये ऋणायन है और ये धनायन है। ठीक है, तो ये बैटरी रहा, तो फिगर को एक बार एनालिसिस कर लीजिएगा। विभव प्राचीर नेक्स्ट है, विभव प्राचीर। पीएन संधि डायोड पर अवक्षय परत बनने के कारण पी भाग में ऋण आवेश तथा एन भाग में धनावेश उत्पन्न हो जाता है। परिणाम स्वरूप अवक्षय परत के दोनों सिरों के मध्य एक विभवांतर उत्पन्न हो जाता है। फिगर में आप देख सकते हैं। इसी विभवांतर को विभव प्राचीर अथवा संपर्क विभव कहते हैं। इसका मान तापमान पर निर्भर करता है, जिसका परास 0.1 से 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य होता है। तो फिगर को एक बार देखिए, ये देखिए, ये पी और ये एन, ये पी टाइप एन टाइप और ये छिद्र है, ठीक है, ये रिक्त क्षेत्र है ये वाला, ये आपका इलेक्ट्रॉन है। और इधर देखिए ऋण ऋण सॉरी ऋणात्मक ग्राही आयन ये, और ये आपका धनात्मक दाता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट है अग्र अभिनत। जब पी टाइप क्रिस्टल को बैटरी के धनात्मक सिरे से तथा एन टाइप क्रिस्टल को ऋणात्मक सिरे से जोड़ा जाता है तो ऐसी संधि को अग्र अभिनत कहा जाता है। अग्र अभिनत आप देख सकते हैं, ये पी टाइप है, ये एन टाइप है, ठीक है। और इसे जो है, ये जो है विभव प्राचीर है। आगे बढ़ते हैं, उत्क्रम अभिनत। जब पी टाइप क्रिस्टल को बैटरी के ऋणात्मक सिरे से और एन टाइप क्रिस्टल को धनात्मक सिरे से जोड़ा जाता है तो ऐसी संधि को उत्क्रम अभिनत कहा जाता है। याद रखिएगा, उत्क्रम अभिनत। फिगर को देखिए, एनालिसिस कीजिए, ये पी टाइप है, ये एन टाइप है, ब्लैक वाला जो है, ये जो ब्लैक ब्लैक दिया गया है ये मुक्त इलेक्ट्रॉन है, और जो ब्लू ब्लू है ये क्या है, ये आवेश वाहक छिद्र है, ठीक है। ये ऋणायन है, ये धनायन है, नीचे जो है इसे बैटरी से कनेक्ट किया गया है। इसके बाद डायोड क्या है? डायोड एक विशेष प्रकार की जो है विद्युत युक्ति होती है जो प्रायः अर्धचालक पदार्थों जैसे जर्मेनियम, सिलिकॉन आदि से निर्मित होती है। डायोड में दो सिरे होते हैं जिन्हें एनोड व कैथोड कहते हैं, ठीक है। डायोड में दो सिरे होते हैं जिन्हें एनोड और कैथोड कहते हैं। इन सिरों को क्रमशः धनात्मक विभव व ऋणात्मक विभव से जोड़कर परिपथ में विद्युत धारा उत्पन्न की जाती है। डायोड के प्रयोग से वैद्युत धारा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। तो डायोड के प्रयोग से क्या होता है, वैद्युत धारा का जो प्रवाह है एक ही दिशा में होता है। डायोड को उनके कार्य के आधार पर विभिन्न प्रकार में विभक्त करते हैं। संधि डायोड के प्रकार, टाइप्स ऑफ जंक्शन डायोड। तो देखिए इसके जो प्रकार हैं, पहला है प्रकाश उत्सर्जक डायोड, दूसरा है जेनर डायोड, तीसरा है टनल डायोड, चौथा है फोटो डायोड और पांचवा है सौर सेल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, प्रकाश उत्सर्जक जो डायोड है एलईडी, ठीक है, लाइट एमिशन डायोड जिसे कहते हैं, इसका जो फुल नेम है, याद रखिएगा। तो प्रकाश उत्सर्जक डायोड यह एक विशेष प्रकार का डायोड होता है जो समान अर्धचालक डायोड से भिन्न होता है। इसमें जो है गैलियम आर्सेनाइड अथवा गैलियम फास्फाइड, सिलिकॉन कार्बाइड आदि अर्धचालक पदार्थ प्रयुक्त होते हैं जो क्रमशः अवरक्त या अदृश्य प्रकाश, हरे रंग का प्रकाश एवं नीले रंग का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं।
देखिए, इसका उपयोग कंप्यूटर व कैलकुलेटर के अंकों व शब्दों के प्रदर्शन में, टीवी, डीवीडी, इसके रिमोट कंट्रोल में किया जाता है। जेनर डायोड क्या है? जेनर डायोड भारी मात्रा में अशुद्धि का जो है पीएन संधि डायोड होते हैं। इसका उपयोग व्यापक रूप से भंजक वोल्ट क्षेत्र, ब्रेक डाउन वोल्टेज रीजन में विद्युत परिपथ में वोल्टेज को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। जेनर डायोड, जेनर डायोड जो है वे विशिष्ट डायोड हैं जो विद्युत धारा को न केवल एनोड से कैथोड की ओर प्रवाहित करता है, बल्कि जेनर वोल्टता प्राप्त करने के पश्चात यह विपरीत दिशा में भी विद्युत धारा को प्रवाहित करता है। टनल डायोड यह उच्च डोपिंग अर्धचालकों से निर्मित पीएन संधि डायोड है। इसका प्रयोग यांत्रिक घटना में उत्पन्न विभव अवरोध के अतिक्रमण में तथा उच्च आवृत्ति के दोलक और एम्पलीफायर में किया जाता है। फोटोडायोड क्या है? फोटोडायोड प्रकाश पर आधारित अर्धचालक निर्मित पीएन संधि है जो संधि पर आपतित प्रकाश के प्रभाव पर आधारित है। इसका प्रयोग प्रकाश संचालित कुंजियों तथा कंप्यूटर पंच कार्डों आदि को पढ़ने में किया जाता है। इसके बाद है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर पी और एन प्रकार के अर्धचालकों से निर्मित ELECTRONICS युक्ति है जिसमें तीन टर्मिनल अर्धचालक होते हैं। इसमें डोपिंग अर्धचालक की पतली परत को दो पतली परतों के मध्य रखा जाता है। इसके दोनों सिरों के मध्य दुर्बल प्रत्यावर्ती वोल्टेज लगे होते हैं। ट्रांजिस्टर का आविष्कार उन्नीस सौ चौहत्तर, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतालीस में ट्रांजिस्टर का जो आविष्कार है सन 1947 में अमेरिकी वैज्ञानिकों जे बार्डिन, नाम याद रखिएगा, जे बार्डिन एवं डब्ल्यू एच ब्रेटन ने किया था, जो कि एक बिंदु संपर्क ट्रांजिस्टर था। क्या था? एक बिंदु संपर्क ट्रांजिस्टर। पहले संधि ट्रांजिस्टर का आविष्कार 1951 में विलियम शॉकले ने दो पीएन संधियों के प्रयोग से किया था। ठीक है, याद रखिएगा। और देखिए ट्रांजिस्टर के जो प्रकार हैं, एनपीएन ट्रांजिस्टर और पीएनपी ट्रांजिस्टर, दो प्रकार हैं। एनपीएन ट्रांजिस्टर क्या है? तो इसमें एन प्रकार के दो अर्धचालक खंड उत्सर्जक एवं संग्राहक को पी प्रकार के अर्धचालक के एक खंड या आधार के द्वारा पृथक किया जाता है। एमीटर को या एमीटर का जो निगेटिव आवेश, जो एमीटर है, एमीटर का निगेटिव आवेश मुक्त इलेक्ट्रॉनों को एमीटर संगम की ओर विकर्षित करता है। ये देखिए, आप फिगर को देख सकते हैं, एन टाइप, एन टाइप और पी टाइप आधार, ठीक है, संवाहक, आधार, उत्सर्जक।
देखिए पीएनपी ट्रांजिस्टर क्या है? इसमें पी प्रकार के पी प्रकार के जो है अर्धचालक के दो खंड उत्सर्जक एवं संग्राहक और एन प्रकार के अर्धचालकों के एक खंड आधार के द्वारा पृथक किया जाता है। ठीक है, एन प्रकार के। इसका उपयोग जो है एम्पलीफायर के परिपथ में किया जा, किया जाता है, प्रवर्धक के परिपथ में। ट्रांजिस्टर के गुण और दोष क्या है इसके बारे में DISCUSS कर लेते हैं। तो ट्रांजिस्टर के जो गुण हैं, ट्रांजिस्टर के कार्य के लिए तापीय शक्ति का क्षय नहीं करना पड़ता है। ट्रांजिस्टर अपेक्षाकृत कम वोल्टेज पर प्रयोग किया जा सकता है, ये सभी गुण हैं। ट्रांजिस्टर का आधार छोटा होने के कारण इनका उपयोग छोटे ELECTRONICS यंत्रों में किया जाता है। दोष क्या है? तो ट्रांजिस्टर का जो पहला दोष है, तापीय परिवर्तन से इनकी कार्य क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। इनके अभिलक्षण समान ना होने के कारण इनका व्यवहार भी एक समान नहीं होता है और बंच स्थिति में भी इनमें धारा की कुछ मात्रा प्रवाहित होती रहती है। इसके बाद है एकीकृत परिपथ, इंटीग्रेटेड सर्किट्स। किसी अर्धचालक मुख्यतः बात करें तो सिलिकॉन से निर्मित किसी छोटे एकल ब्लॉक यानी चिप के ऊपर निर्मित विद्युत परिपथों का समूह एकीकृत परिपथ कहलाता है। किसी अर्धचालक से निर्मित किसी छोटे एकल ब्लॉक के ऊपर निर्मित विद्युत परिपथों का समूह एकीकृत या एकीकृत परिपथ कहलाता है। एकल ब्लॉक या चिप का क्षेत्रफल लगभग एक मिलीमीटर स्क्वायर होता है। आगत सिग्नलों, इनपुट सिग्नल्स। देखिए इनपुट सिग्नल्स की प्रवृत्ति के आधार पर एकीकृत परिपथों के दो भागों में जो है विभाजित किया जा, किया गया है। तो आगत सिग्नलों की प्रकृति के आधार पर एकीकृत परिपथों को दो भागों में क्या कर दिया गया है, विभाजित कर दिया गया है। पहला है रैखिक परिपथ और नेक्स्ट है आंकिक परिपथ। रैखिक और आंकिक। देखिए रैखिक परिपथ के अनुरूप सिग्नलों को संसाधित करके क्या किया जाता है, अधिकतम तथा न्यूनतम मानों के परिसर में परिवर्तित कर उन्हें निर्बाध तथा सतत रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। जबकि आंकिक परिपथ में उन सिग्नलों का संसाधन किया जाता है जिनमें केवल दो मान होते हैं। इनमें लॉजिक गेट जैसे परिपथ का उपयोग होता है। लॉजिक गेट याद रखिएगा। लॉजिक गेट क्या है? लॉजिक गेट एक ऐसा अंकीय परिपथ है जो आगत तथा निर्गत यानी इनपुट और आउटपुट वोल्टाओं जो वोल्टता है, तो इनपुट और आउटपुट वोल्टताओं के मध्य किसी निश्चित तार्किक संबंध का पालन करता है। यह सामान्यतः डायोड ट्रांजिस्टर एकीकृत परिपथ में यानी आईसी में ऑन तथा ऑफ अर्थात स्विच के रूप में प्रयुक्त होती है। व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले पांच लॉजिक गेट हैं, याद रखिएगा। O R, N O R, A N D, N A N D, X O R, X N O R, buffer तथा नॉट. ठीक है, इसको याद रखिएगा। और, नॉर, एंड, नंड, X O R, X N O R, buffer not, इनको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यहाँ पे आप आगे अगर बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉजिक गेट। लॉजिक गेट क्या है? इसका उपयोग कैलकुलेटर, डिजिटल घड़ियों, कंप्यूटर, रोबोट, औद्योगिक नियंत्रण प्रणाली तथा दूर, दूरसंचार में किया जाता है। तो लॉजिक गेट का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है? कैलकुलेटर में होता है, डिजिटल घड़ियों में होता है, कंप्यूटर में होता है, रोबोट में होता है, औद्योगिक नियंत्रण, औद्योगिक जो नियंत्रक प्रणाली है और दूरसंचार जो है इसमें भी इसका किसका लॉजिक गेट का प्रयोग होता है। लॉजिक गेट देख सकते हैं O R, N O R, A N D, N A N D. तो जो फिगर है इसको याद रखिएगा क्योंकि कभी-कभार फिगर से ही प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड जो पहला प्रश्न है, पूछा गया है कि जब अर्धचालक की डोपिंग की जाती है तो क्या होता है? कौन से कथन सत्य हैं? पहला है, जो पहला कथन है, चालकता बढ़ती है, चालकता घटती है, प्रतिरोधकता बढ़ती है, प्रतिरोधकता घटती है। जब अर्धचालक की डोपिंग की जाती है तो क्या होता है आपको बताना है। तो देखिए, चालकता बढ़ती है और प्रतिरोधकता घटती है, तो इसका जो सही ऑप्शन होगा डी ऑप्शन, केवल पहला और चौथा। पी टाइप अर्धचालकों में क्या होता है? पी टाइप अर्धचालकों में छिद्र बहुसंख्यक वाहक तथा इलेक्ट्रॉन बहुत कम वाहक होते हैं। थर्ड नंबर है, जब आर्सेनिक को सिलिकॉन की अशुद्धियों के साथ मिलाया जाता है तो पदार्थ परिणाम देता है। क्या परिणाम देता है? जब आर्सेनिक को सिलिकॉन की अशुद्धियों के साथ मिलाया जाता है तो पदार्थ परिणाम देता है एन टाइप अर्धचालक। फोर नंबर है, पीएन संधि की अवक्षय परत की चौड़ाई क्या है? पीएन संधि की अवक्षय परत की चौड़ाई उत्क्रम अभिनति के तहत बढ़ती है। डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है। फाइव नंबर है, एक अशुद्ध अर्धचालक में क्या होता है? एक अशुद्ध सॉरी एक शुद्ध अर्धचालक, एक शुद्ध अर्धचालक में ताप बढ़ने से परिमित प्रतिरोध घटता है। क्या होता है? एक शुद्ध अर्धचालक में ताप बढ़ने से परिमित प्रतिरोध घटता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है सिक्स नंबर, अतिचालक वे तत्व होते हैं। अतिचालक वे तत्व होते हैं जो बहुत कम ताप पर इनका प्रतिरोध घटाकर क्या कर देते हैं? शून्य कर देते हैं। तो अतिचालक वे तत्व होते हैं जो बहुत कम ताप पर इनका प्रतिरोध घटकर शून्य हो जाता है। सेवन नंबर है, अर्धचालक की चालकता ताप बढ़ने पर बढ़ती है क्योंकि, अर्धचालक की चालकता जो है ताप बढ़ने पर बढ़ती है क्योंकि धारावाहकों का संख्या घनत्व बढ़ता है तथा विश्रांत समय घटता है, परंतु विश्रांत समय के प्रभाव का घटना संख्या घनत्व में वृद्धि से बहुत कम होता है।
प्रश्न संख्या एट है, पीएन जंक्शन पीएन जंक्शन में डायोड के द्वारा विपरीत धारा होती है जिसका कारण है। पीएन जंक्शन में डायोड के द्वारा विपरीत धारा होती है जिसका कारण है अक्षय क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र की अधिकता होना। आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर, जब अर्धचालक गर्म होता है तो इसका प्रतिरोध क्या होता है? कम होता है, बढ़ता है, समान रहता है। बढ़ना या घटना अर्धचालक पर निर्भर करता है। तो याद रखिएगा, जब अर्धचालक गर्म होता है तो इसका प्रतिरोध कम होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। और इसी के साथ आज का जो टॉपिक था समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट में हम लोग जो है आधुनिक भौतिकी के बारे में या मॉडर्न फिजिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए कमेंट कर सकते हैं, या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट किया गया है, या Telegram channel, Telegram quiz group को ज्वाइन कीजिए, वहां भी आपको जो है इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। तो थैंक you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अभी के लिए इतना ही।